बहुत पहले की बात है कि रामपुर नाम का एक गाँव था। उस गाँव में बरगद का एक पेड़ था। उस पेड़ पर एक जिन रहता था, लेकिन वह कभी किसी को परेशान नहीं करता था। एक दिन गाँव के बच्चे स्कूल जा रहे थे। उन्हें देखकर जिन ने सोचा, मैंने अपना बहुत सारा समय बेकार कर दिया, अब मुझे पढ़ाई कर लेनी चाहिए। जिन को पढ़ने का शौक चढ़ा तो वह पेड़ से नीचे उतर आया। जिन जब भी बच्चों से पढ़ाई की बातें करना चाहता तो बच्चे तुरंत भाग जाते। यह देखकर जिन बहुत दुखी होता और दोबारा पेड़ पर चढ़ जाता। एक दिन जिन ने देखा कि स्कूल के मास्टर जी पेड़ के नीचे से जा रहे हैं। जिन उन्हें देखकर बहुत खुश हुआ और पेड़ से उतरकर उनके सामने खड़ा हो गया। जिन को देखकर मास्टर जी थर थर कांपने लगे। जिन बोला, मास्टर जी, आपको मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको कभी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। बस मेरी आपसे यही प्रार्थना है कि आप मुझे पढ़ना सिखा दें। इतना कहकर जिन ने चांदी के तीस सिक्के मास्टर जी के हाथ में रख दिए। मास्टर जी चांदी के तीस सिक्के लेकर खुश हो गए। मास्टर जी ने चांदी के सिक्के जेब में डालकर कहा, मैं कल सुबह तुम्हें पढ़ाने आ जाऊंगा। दूसरे दिन मास्टर जी कॉपी पेंसिल लेकर पेड़ के नीचे जिन को पढ़ाने के लिए आ गए। जिन जल्दी से पेड़ से उतरकर नीचे आ गया और खुशी खुशी पढ़ने लगा। जिन को पढ़ने में मज़ा आ रहा था। मास्टर जी जिन को जो कुछ भी पढ़ाते उसे जिन जरा सी देर में याद करके सुना देता। अब मास्टर जी बहुत परेशान हो गए। मास्टर जी ने जितना अपनी सारी उम्र में पढ़ा था, उतना जिन ने नौ दिन में ही पढ़ लिया। अब उनको चिंता सताने लगी कि जिन को आगे क्या पढ़ाएंगे। अगले दिन मास्टर जी जिन के पास गए और चांदी के इक्कीस सिक्के लौटाते हुए बोले, मैंने अपनी फीस के नौ सिक्के ले लिए हैं, बाकी सिक्के तुम वापस ले लो। जितना मुझे आता था वह सब मैंने तुम्हें पढ़ा दिया। मास्टर जी की बात सुनकर जिन गुस्सा होकर बोला, मैं कभी भी दिए हुए पैसे वापस नहीं लेता। आपको मुझे आपको मुझे पूरे तीस दिन ही पढ़ाना होगा, वरना बाकी इक्कीस दिन तक मेरे साथ इस पेड़ पर रहो। जिन की बात सुनकर मास्टर जी डर गए और बोले, अच्छा ठीक है, मैं कल सुबह तुम्हें पढ़ाने ज़रूर आ जाऊंगा। मुझे आप घर जाना जाने दो। जिन के चंगुल से छूटकर मास्टर जी घर आकर बिस्तर पर लौट गए और उन्हें नींद आ गई। डर के मारे उनको बुखार चढ़ गया। सपने में उन्हें एक परी दिखाई दी। परी ने मास्टर जी की चिंता का कारण पूछा तो ये बोले, आप कौन हैं? अब यह जिन मुझे जीवित नहीं छोड़ेगा। मुझे जिन से छुटकारा पाने का कोई उपाय बता दीजिए। तभी उनकी आंख खुल गई और वे नींद से जाग गए। उन्होंने देखा कि वहाँ पर परी नहीं थी। दूसरे दिन जब मास्टर जी जिन को पढ़ाने गए तो वे बहुत खुश थे। उन्हें देखकर जिन बोला, मास्टर जी जल्दी पढ़ाओ, मैंने कल भी पढ़ाई नहीं की, अब मैं जल्दी जल्दी पढ़ना चाहता हूँ। मास्टर जी बोले, एक और एक कितने होते हैं? दो। जिन बोला, अच्छा, दो और दो चार, चार और चार आठ। जिन बोला, ठीक है, आप हर संख्या के जोड़ को इसी के साथ जोड़ते जाओ, जब गिनती पूरी हो जाए तो मुझे बता देना, फिर मैं तुम्हें नया पाठ पढ़ाऊँगा। जिन बोला, जी मास्टर जी। आप जब भी मास्टर जी पेड़ के नीचे से निकलते तो जिन ने पूछते, क्या गिनती खत्म हो गई? ऊपर से जिन कहता, नहीं मास्टर जी, अभी गिनती जोड़ रहा हूँ, जब गिनती पूरी हो जाएगी तब आपको बता दूंगा। जिन का जवाब सुनकर मास्टर जी खुश होकर चले जाते। इस प्रकार जिन गिनती जोड़ता ही रह गया। उसने फिर कभी मास्टर जी से पढ़ने के लिए नहीं कहा।